बहुत जादा करोना बढ़ गया है और उसी के मद्दे नजर पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक हफ़ते छे दिन का लॉक्डाउन लगाया था जो कि कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है जिस तरह से तेजी से केसे बढ़ रहे हैं दिल्ली के अंदर उसको देखते वे लॉक आखरी हथियार है करोना के से डील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केसे बढ़ रहे थे ये आखरी हथियार इस्तेमाल करना जरूरी हो गया था लेकिन अभी भी करोना का कहर जारी है और करोना कम नहीं हो रहा तो इसी लिए उसके मद्दे नजर कई लोगों के भी जनता के बीच में भी जब हम लोगों ने बात करने की कोशिश की सबका मत यही है कि लॉकडाउन को भी और बढ़ाना चाहिए तो लॉकडाउन को दिल्ली के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह पांच पजे तक के लिए इस दौरान हमने वे तो नहीं देखी बाकी दुनिया भर में हो सकता हुई हो कहीं पर लेकिन 36-37% तक संक्रमंदर पहुंच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के नीचे आई है 39 पॉइंट कुछ आई है मैं यह नहीं कह रहा कि करोना खतम होने की दिशा में जा रहा पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं कि दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी ज़्यादा समस्या हो रही है दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी कमी महसूस हो रही है हमने दिल्ली की इस वक्त जरूरत 700 टन की है और हमें केंदर सरकार से 480 टन एलोट हुई है कल 10 टन और अलॉट किया केंदर सरकार ने 490 टन अब दिल्ली को अलॉट हुई है लेकिन ये पूरी अलॉट्मेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुँची है तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की महामारी में उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुँच रही है ये जो ऑक्सीजन की कमी है दिल्ली के अंदर ऑक्सीजन पहुँच नहीं रही है जगे जगे से जगे जगे से जगे आनी है ये एक बहुत बड़ा कारण है जो ऑक्सीजन की कमी जगे जगे अस्पतालों में महसूस हो रही है लेकिन हमारे ओफिसर्स, हमारे सभी मंत्रीगन, हमेरे सभी लोग रात-रात भर पिछले कुछ दिनों में जब से ऑक्सीजन की कमी हुई है एक एक अस्पताल जहां जहां कमी है वहां सप्लायर से, मैनिफेक्चरर से, ट्रक ड्राइवर से जो ले के आ रहा है उससे फोन करकर के कोशिश कर रहे हैं कि समय पे अस्पताल में पहुँचे, मैं यह नहीं कहूंगा कि सारे कोशिशें कामयाब रही, कई जगे फेल भी हुए हम लोग और कई जगे हम समय पे ऑक्सीजन पहुचाने में हमारी टीम कामयाब भी हुई, तो सबसे पहले तो मैं उनको जो रात-रात भर काम करके और अस्पतालों तक ऑक्सीजन पहुचाने कि जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं, उन सब का मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि इतने मुश्किल समय में इतनी मेहनत कर रहे हैं, चूकि ऑक्सीजन इतनी इस वक्त कीमती है, इतनी कम है तो उसका मैनेजमेंट करना बहुत ज़रूरी है, तो उसको मैनेजमेंट करने के लिए भी अब कल से ठोस कदम उठाना चालो किया, हमने एक वो पोटल टाइप बनाया है और ओर जारी कर दिये गए हैं, जिसमें हर दो दो घंटे में, मैनिफेक्टर से लेके और अस्पताल तक, एंड यूजर तक, हर एक को दो दो घंटे के अंदर अपनी ऑक्सीजन के पोजीशन बतानी पड़ेगी, कि मैनिफेक्टर को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घं घंटे में कितनी इस्तेमाल हो गई, कितने घंटे की और बचे गई हैं, ये सारी चीज़ें ताकि दिल्ली सरकार को पता रहे कि कहां कमी आने वाली है, तो इसके अलावा केंदर सरकार से काफी सहयोग मिल रहा है, कल भी पूरा दिन केंदर सरकार के अलग-अलग मंत्रालें क साथ हमारे ओफिसर्स की टीम बैठी रही और दोनों टीमें केंदर सरकार और दिल्ली सरकार अच्छे से मिल के काम कर रही हैं, और कोशिश की जा रही है कि जो भी सप्लाइज आने में दिक्कतों को दूर किया जा सकें, और मैं समझता हूं कि आने वाले कुछ दिनों के जहां से भी और केंदर सरकार से तो मदद मिल रही है और भी जहां से भी हम लोगों को oxygen मिल सके, oxygen के tanker मिल सके, पूरी देश से, दुनिया भर से हम पूरी कोशिश कर रहे हैं, कल देश के सभी मुख्यमंत्रियों को मैंने चिठ्थी लिखी है कि अगर आपके यहां, आपके इसी कंपनी में कोई oxygen की possibility हो तो हमें oxygen महिया कराईए, oxygen tanker महिया कराईए, कुछ एक रज्यों के साथ बातचीत भी शुरू हुई है, जब भी कुछ concrete नतीजे आएंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, लेकिन बहुत जादा कठेन परिस्थिती है, इन कठेन परिस्थितिय मिलेगा, बहुत बहुत शुक्रिया.